अस्सलाम वालेकुम, welcome to codanics। 90 days English speaking course के डे 16 में आज हम देखेंगे Present Simple Sentences की कैटेगरी 2। जो लोग इस वीडियो लेक्चर को देख रहे हैं और उनको ये नहीं पता कि कैटेगरी 2 से पहले कैटेगरी 1 क्या है, तो इससे पहले लेक्चर में हम डिस्कस कर चुके हैं। उसकी अपडेट के लिए या उस वीडियो को फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले हमारे codanics के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको जो सारा अपडेटेड मटेरियल है इस 90 डेज के English speaking course का वो आपको मिल जाए और आप इजीली उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। तो आज के डे 16 में हम देखते हैं प्रेजेंट के सिंपल सेंटेंसेस की कैटेगरी 2 क्या है। जी, Present Simple Sentences की कैटेगरी 2 जो है इसमें जो हमारे पास पहचान थी urdu में वो मैंने यहाँ नहीं लिखी, आपको जो इससे पहले लेक्चर्स हैं उसमें इसकी सारी डिटेल जो है वो मिल जाएगी। कैटेगरी 2 में हमारे पास जो वर्ड्स होते हैं पहचान के लिए वो होते हैं पास है, कितने बहन भाई हैं, कोई चीज कहाँ रखी हुई है, किस चीज में कोई दूसरी चीज पड़ी हुई है। अब उनके urdu फिकरात के आखिर में इस पहचान के अकॉर्डिंग जो ऑक्सिलरी वर्ब्स यूज होते हैं वो है हैज, have, हैज, हैव। अब हैज किसके साथ यूज होता है और हैव किसके साथ यूज होता है, ये फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन जो सिंगुलर हैं उनके अकॉर्डिंगली ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि अगर तो आप इसकी पहचान के बारे में देखना चाहते हैं तो आप जाके हमारे पहले लेक्चर्स में इजीली देख सकते हैं। अब इसमें हैज है और हैव है। हैज हैव जो है वो थर्ड पर्सन सिंगुलर के लिए जो यूज होता है ऑक्सिलरी वर्ब वो हैज यूज होता है और आई यू जो है उसके साथ हैव यूज होता है। जस्ट जो जस्ट जो थर्ड पर्सन सिंगुलर्स हैं उनके लिए हैज यूज होता है जबकि बाकी तमाम के लिए हैव यूज होता है। अब उसके बाद हमारे पास नेगेटिव सेंटेंसेस के लिए क्या ऑक्सिलरी वर्ब्स यूज होते हैं वो हैं does not have, do not have. Does not have और डू नॉट हैव जो है, अगर आप थर्ड पर्सन सिंगुलर को यूज कर रहे हैं एज अ सब्जेक्ट तो उसके अकॉर्डिंग आपकी जो ऑक्सिलरी वर्ब है वो डज आएगी, तो डज के साथ हैव आएगा नेगेटिव सेंटेंसेस में, डज के साथ हैज नहीं आएगा। ये यहां पे बात याद रखने वाली है कि जब आप थर्ड पर्सन सिंगुलर को यूज कर रहे हैं एज ए सब्जेक्ट तो उस सब्जेक्ट में आपके पास अगर आप थर्ड पर्सन सिंगुलर को देखें तो ऑक्सिलरी वर्ब डज यूज हो रहा है, लेकिन डज के साथ अब आप कहेंगे कि ये तो थर्ड पर्सन सिंगुलर का है, इसके साथ जो है सिंगुलर के अकॉर्डिंग आपका हेल्पिंग वर्ब जो है हैज हैव में से लगना चाहिए, नहीं, ये कॉम्बिनेशन है, आपने as it is does not have और डू नॉट हैव ही यूज करना है। इसके अलावा हैज नो यूज होता है कुछ केसेस में और हैव नो यूज होता है, ये हम आगे जाके डिस्कस करेंगे। सेंटेंस स्ट्रक्चर हम जल्दी से देख लेते हैं, क्विक रिव्यू करते हैं। उसके लिए अफर्मेटिव में सब्जेक्ट के बाद हैज हैव और ऑब्जेक्ट यूज होता है। नेगेटिव में आपके पास हेल्पिंग वर्ब के बाद जो है नॉट नहीं लगता, बल्कि यहाँ पे हमारे पास नेगेटिव की सेंटेंस स्ट्रक्चर जो आती है वो आती है subject plus does not have और do not have plus object. और यहाँ पे कुछ केसेस में डज नॉट हैव और डू नॉट हैव के साथ बजाय यहाँ पे हैज नो और हैव नो यूज होता है। ये कुछ स्पेशल केसेस हैं। इंटेरोगेटिव में डब्ल्यू एच वाले फैमिली वर्ड क्वेश्चन के साथ डू डज यूज होता है और सब्जेक्ट के बाद हैव और ऑब्जेक्ट यूज होता है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि आपके पास जो अफर्मेटिव सेंटेंसेस है वहां पे तो हैज हैव यूज हो रहे हैं, लेकिन जब हम यहाँ पे इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस बना रहे हैं तो वहां पे डू डज के साथ हैव लग रहा है। देखें जब आप यहाँ पे नेगेटिव सेंटेंसेस की स्ट्रक्चर को देखें तो यहाँ पे डज नॉट हैव लग रहा है, इसका मतलब नेगेटिव में डज नॉट हैव जो है वो as a negative, uh, auxiliary verb use हो रहा है। तो अगर हम यहां से नेगेटिविटी को नॉट को निकाल दें तो यहां से जो हमारे पास इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की स्ट्रक्चर है वो हमें समझने में आसानी रहेगी। नेगेटिव इंटेरोगेटिव आपके पास डू डज और सब्जेक्ट के बाद नॉट यूज होता है और नॉट के बाद हैव यूज होता है और साथ ही ऑब्जेक्ट यूज होता है। उसके बाद स्पेशल केसेस हैं। स्पेशल केसेस हम इससे पहले वाली वीडियो लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं कि स्पेशल केसेस वो हैं कि जहां पे आपके पास डब्ल्यू एच वाले फैमिली वर्ड जो हैं वहां पे हम यूज करें जहां वो एज अ सब्जेक्ट काम कर रहे हैं, ना कि वो हमारा वर्ड ऑफ फैमिली क्वेश्चन के तौर पे यूज हो रहा है, बल्कि वो हमारा फैमिली क्वेश्चन के साथ साथ वो एज ए सब्जेक्ट भी यूज हो रहा है। तो अगर तो डब्ल्यू एच वाले फैमिली मेंबर जो हैं वो हमारे पास सेंटेंसेस में एज ए सब्जेक्ट आए और उसके बाद हैज हैव आएगा और ऑब्जेक्ट आएगा in interrogative sentences. Negative interrogative में हमारे पास डब्ल्यू एच वाले फैमिली वर्ड क्वेश्चंस के साथ does not have, do not have और ऑब्जेक्ट यूज होगा। और सबसे याद रखने वाली चीज ये है कि जब आप इंटेरोगेटिव और नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस बनाते हैं तो वहां पे साइन ऑफ इंटरोगेशन लगाना जरूरी है। मेरे पास पैसे हैं तो यहां पे आ जाता है हमारे पास आई हैव मनी, और मैं आई हैव को कंबाइन करके आई हैव मनी भी लिख सकता हूं और इसको पढ़ते क्या है आई हैव। मेरे पास पैसे नहीं है, this is negative sentence. I have money का नेगेटिव सेंटेंस हम इससे पहली स्लाइड में पढ़ चुके हैं कि नेगेटिव जब आता है तो डू नॉट और डज नॉट के साथ हैव यूज होता है। अब यहां पे अगर हम देखें तो मेरे पास जो है फर्स्ट पर्सन सिंगुलर है, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर के साथ डू यूज होता है। सो यहां पे आएगा हमारे पास I do not have money, I do not have money. क्या मेरे पास पैसे हैं? अब इसी का हम अगर नेगेटिव का इंटरोगेटिव बनाएं तो नेगेटिव में से नॉट को निकाल दें तो डू यहां से हमारे पास एज एन इंटरोगेटिव, अ, सेंटेंस वो हमारे पास पहले आ जाएगा, सब्जेक्ट आ जाएगा हमारे पास आई, नॉट को हमने एक्सक्लूड कर दिया, have money, do I have money, तो साइन ऑफ इंटरोगेशन लग जाएगा, जिससे हमारा ये सेंटेंस जो है इंटरोगेटिव सेंटेंस में चेंज हो जाएगा।
क्या मेरे पास पैसे नहीं है? अब देखें, मेरे पास पैसे नहीं है कि इंग्लिश तो ये होगी I do not have money. क्या है मेरे पास, क्या, क्या। अब क्या जो है हम डब्ल्यू एच वाले फैमिली मेंबर के यूज में ये पढ़ चुके हैं कि जब आपका जो, अ, सेंटेंस है उसके आंसर की सिचुएशन यस या नो से स्टार्ट हो रही हो तो उस क्वेश्चन के सेंटेंस स्ट्रक्चर में आप डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर वाला जो वर्ड है उसको यूज नहीं करते। तो क्या यूज करते हैं, जो आपके पास यहाँ पे, अ, सब्जेक्ट के बाद आपके पास हेल्पिंग वर्ब आता है उसको हम सेंटेंस के पहले लिख देते हैं। तो जब हम इसको सेंटेंस के पहले लिखेंगे और इसको हम नेगेटिव इंटेरोगेटिव बनाएंगे क्योंकि पैसे नहीं हैं, क्या और नहीं जो है हमें नेगेटिव इंटेरोगेटिव का बता रहा है। तो डू यहां पे एज अ हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाएगा, सब्जेक्ट हमारे पास आई है और जब नेगेटिव इंटेरोगेटिव बनाते हैं तो सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाते हैं, यहां पे नॉट आ जाएगा, हैव आ जाएगा और मनी आ जाएगा, तो हमारे पास सेंटेंस बन जाएगा do I not have money और इसके साथ हमारे पास साइन ऑफ इंटरोगेशन आ जाएगा। उम्मीद है आपको नेगेटिव इंटेरोगेटिव जिसमें डब्ल्यू एच वाले फैमिली मेंबर वाली जो सिचुएशन तो बन रही है लेकिन हम उसको क्यों नहीं यूज कर रहे, क्योंकि उसके यूज करने का जो मेथड है वो थोड़ा डिफरेंट है। मेरे पास कितने पैसे हैं, अब यहां पे कितने का क्वेश्चन आ जाएगा, कितने मतलब हाउ मच, हाउ मच, यहां पे आ जाएगा how much money do I have, I have money, ये आ गया मेरे पास पैसे हैं। कितने पैसे हैं मेरे पास, कितने पैसे, जब कितने और कितनों के साथ उसकी कोई जो हमारे पास सब्जेक्ट है उसके बारे में डिस्कस किया जाता है। अब हाउ मच जो है ये हमारे पास एक W H family question word है, उसके साथ ऑब्जेक्ट जो है वो मनी का आ रहा है, तो इन दोनों को कंबाइन करेंगे तो हमारे पास सब्जेक्ट बन जाएगा। How much money do I have, how much money do I have, ये हमारा इस, अ, urdu के सेंटेंस की इंग्लिश ट्रांसलेशन है। उसके पास कुछ नहीं है, he does not have anything, he does not have anything, या इसके अलावा इसकी इंग्लिश और भी हो सकती है, he has nothing. अब जब एनीथिंग कहा है तो कुछ नहीं है, एनीथिंग की वजह से यहां पे आ रहा है डज नॉट हैव एनीथिंग। अगर हम एनीथिंग की बजाय यहां पे नथिंग यूज करें तो नथिंग के अकॉर्डिंग सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर है वो चेंज हो जाएगा। He has nothing, he has nothing, उसके पास कुछ नहीं है। क्या उसके पास कुछ है? अब डज ही हैव समथिंग, अब डज यहां पे यूज हो रहा है तो उसकी वजह से यहां पे हैव आया है। अगर आप यहां पे देखें इस सेंटेंस में तो इसमें हैज है, तो यहां पे हम हैज नहीं यूज करेंगे इस, अ, इंटेरोगेटिव सेंटेंस स्ट्रक्चर में। आप यहां पे फर्स्ट सेंटेंस का नेगेटिव देखें तो उस नेगेटिव को अगर मैं नॉट को एक्सक्लूड कर दूं तो डज को मैं पहले हेल्पिंग वर्ब को लिख दूंगा और ही हैव एनीथिंग, तो ये हमारे पास आ जाएगा इंटेरोगेटिव सेंटेंस। अब यहां पे आप सोच रहे होंगे कि क्या की बजाय हम यहाँ पे व्हाट भी लिख सकते थे, लेकिन यहाँ पे व्हाट हमने इसलिए नहीं लिखा क्योंकि इसका आंसर जो है सिचुएशन के अकॉर्डिंग यस या नो में लिखा जा सकता है, इसलिए हम यहाँ पे डब्ल्यू एच फैमिली वाला क्वेश्चन वर्ड जो है यूज नहीं कर सकते। क्या उसके पास कुछ नहीं है? अब क्या उसके पास कुछ है, इसका नेगेटिव है कुछ नहीं है, तो यहाँ पे इजीली ही के बाद नॉट लगा देंगे, बाकी हमारा सेंटेंस सारा वही का वही रहेगा। Does he not have something, उसके पास क्या है? What does he have, he have उसके पास है क्या, व्हाट डज, इसका मतलब व्हाट डज जो है एज अ सब्जेक्ट आ रहा है और ही हैव जो है वो अकॉर्डिंग टू सेंटेंस स्ट्रक्चर है। व्हाट डज ही हैव, उसके पास क्या है। किसके पास नहीं है, हु डज नॉट हैव, किसके पास, हु कौन है वो, किस जो है वो कौन की हमें जो है निशानदेही कर रहे हैं, कौन है जिसके पास नहीं है, तो कौन है जो है इसकी इंग्लिश आ जाएगी who does not have. Does not जो है हमारा नेगेटिव को बता देता है और हैव जो है किसी चीज के होने को बता देता है। हु डज नॉट हैव, मेरे पास कार नहीं है, आई और उसके बाद नेगेटिव है तो आई के साथ डू यूज होता है, do not have car, I do not have car. और इसको हम कंबाइन करके ये भी लिख सकते हैं आई डोंट हैव कार, या इसको हैव नो और हैज नो हमने पढ़ा था, तो हैव नो और हैज नो जब हमने लिखना है, हैव के साथ हमने इसका इंटर जो है नेगेटिव बनाना है तो उसमें हम डज नहीं यूज करेंगे, डू नहीं यूज करेंगे, तो हमारे पास हैव नॉट की बजाय यहां पे आएगा have no, I have no car, I have no car. क्या मेरे पास कार है? अब यहां पे हम I do not have car का अगर नेगेटिव में से नॉट को एक्सक्लूड करके इस सिंपल सेंटेंस का हम इंटेरोगेटिव बनाना चाहें, डू जो है इस क्वेश्चन में हमारे पास पहले आ जाएगा और बाकी सेंटेंस स्ट्रक्चर वही रहेगी। और यहाँ पे हम डू क्यों यूज कर रहे हैं, व्हाट क्यों नहीं यूज कर रहे, तो फिर वही सिचुएशन है कि जहां पे आंसर में यस और नो की पॉसिबिलिटी हो वहां पे हम डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर जो है उसको यूज नहीं करते। Do I have a car, जी मेरे पास दो सूट नहीं है। अगर हम इसका पहले सिंपल बनाए तो वो बनता है मेरे पास दो सूट हैं, आई हैव टू सूट्स। अब नहीं है तो उसका आई के साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज होता है, डू. डू के साथ यहां पे कॉम्बिनेशन है डू नॉट हैव, तो यहां पे हमारे पास नेगेटिव आएगा I, I do not have two suits या I don't have two suits. Ahmad के पास दो पेंसिलें नहीं हैं, Ahmad does not have two pencils. Ahmad जो है उसके साथ डज यूज होता है तो does not have two pencil. इस ग्लास में पानी है, दिस ग्लास हैज वाटर। अब यहाँ पे हैज यूज हुआ है क्योंकि हम एक ग्लास के बारे में बात कर रहे हैं जिसके अंदर कुछ है, तो इसमें इंग्लिश जो है दिस ग्लास हैज वाटर। अब इसमें हम एक और कंडीशन से लिख सकते हैं, there is water in this glass, there is water in this glass. इस ग्लास में पानी नहीं है, this glass, this glass जब हैज नेगेटिव में नहीं यूज होता, नेगेटिव में यूज होता है डज नॉट हैव या डू नॉट हैव। अब यहाँ पे दिस ग्लास ये सिंगुलर है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए हम क्या यूज करते हैं, डज। तो डज के साथ कॉम्बिनेशन है यहाँ पे हैव का नेगेटिव में, तो this glass does not have water. इसके अलावा अगर हम इसको बनाना चाहें नेगेटिव तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं there is no water in this glass. जब डू और डज के साथ आप बनाएंगे नेगेटिव तो आपके साथ डू डज के साथ नेगेटिव में नॉट हैव यूज होगा, डज नॉट हैव या डू नॉट हैव। अगर आप डू या डज के अलावा बना रहे हैं तो वहां पे आपके पास नो यूज होगा, हैज नो, हैव नो। अब यहां पे यूज हो रहा है सिंगुलर के हवाले से, सिंगुलर सब्जेक्ट है तो उस सिंगुलर के साथ इज यूज होता है और इज के साथ नो यूज होगा, नॉट नहीं यूज, यूज होगा। There is no water in this glass, क्या इस ग्लास में पानी है? अब इसको अगर मैं नेगेटिव में से नॉट को एक्सक्लूड कर दूं और डज को हेल्पिंग वर्ब को पहले ले आऊं तो ये हमारा इंटरोगेटिव सेंटेंस बन जाता है। Does this glass have water? Is there water in this glass? Is there water in this glass? तो ये दोनों डिफरेंट सेंटेंस के अकॉर्डिंग इंग्लिश ट्रांसलेशन है। इस ग्लास में कितना पानी है, अब ये पूछा गया है how much water, how much water. अगर हम इसके अकॉर्डिंग बनाएं या इस सेंटेंस के अकॉर्डिंग बनाएं तो यहाँ पे हम ये देख सकते हैं, यहाँ पे हमने लिखा था कि दिस ग्लास हैज वाटर। इस सेंटेंस में अगर हम देखें तो यहाँ पे this glass does not have water आ रहा है। अगर हम इसके अकॉर्डिंग बनाएं कि इस ग्लास में कितना पानी है तो यहाँ पे आ जाएगा हाउ मच वाटर, पानी तो था, how much water does this glass have, how much water does this glass have. तो ये हमारा इंग्लिश ट्रांसलेशन हो जाएगी इसकी। इसके अलावा ये भी कह सकते हैं how much water is there in this glass, how much water is there in this glass. यहां पे था how much water does this glass have, यहां पे आ जाएगा how much water is there in this glass. किस ग्लास में पानी है, वो कौन सा ग्लास है जिसमें पानी है। जब इस सेंटेंस को हम गौर से पढ़ेंगे तो इससे हमें यह पता चलेगा कि यहां पे एक ग्लास की बात हो रही है, ये नहीं पूछा जा रहा कि किन ग्लासों में पानी है, किस ग्लास में पानी है। तो यहां पे हम लिखेंगे विच ग्लास, क्योंकि सिंगुलर है तो एक आएगा। जब सिंगुलर में हम हेल्पिंग वर्ब यूज करते हैं तो वो हम यूज करते हैं हैज का। विच ग्लास हैज वाटर, किस ग्लास में पानी है। क्या उसकी दो बहनें हैं? अगर हम इसको देखें पहले तो यहां पे हमारे पास यूज होता है उसकी दो बहनें हैं एज अ सिंपल सेंटेंस। इसको हम लिख देंगे ही हैज टू सिस्टर्स। अब इसका नेगेटिव बनाएं तो ये बन जाएगा he does not have two sisters.
और अगर हम इसका इंटेरोगेटिव बनाए अब नेगेटिव से, तो यहाँ पे डू नहीं यूज हुआ, डज नॉट हैव यूज हुआ है। इसका मतलब अब हमने इसको इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाना है। अब हमने इसका, तो यहाँ पे क्या जो है इसके अकॉर्डिंग आंसर में जो सिचुएशन है वो उसमें यस और नो की पॉसिबिलिटी है, इसलिए हम व्हाट नहीं यूज कर सकते। उसकी जगह पे हम हेल्पिंग वर्ब को पहले ले आएंगे, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, does he have two sisters, does he have two sisters. उसके अलावा हम वो देयर आर और देयर इज के साथ भी बना सकते हैं सेंटेंस, तो उसके अकॉर्डिंग क्या बनेगा, are there two sisters of him, are there क्या है, टू सिस्टर्स दो बहनें, ऑफ हिम उसकी, are there two sisters of him, उसकी कितनी बहनें हैं। यहां पे तो दो का बताया था, अब यहां पे पूछ रहा है कितनी बहनें हैं, how many sisters, how many sisters, how many बोला है, पूछ रहा है। डज ही हैव, यहां पे ही एज अ सब्जेक्ट है, तो ही के अकॉर्डिंग हमारे पास जो हेल्पिंग वर्ब होता है वो डज यूज होता है, तो यहाँ पे डज है ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस में, तो यहाँ पे हमारे पास सेंटेंस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग ट्रांसलेशन होगी, how many sisters does he have, how many sisters does he have. उसके अलावा हम इसकी एक और ट्रांसलेशन कर सकते हैं, how many sisters are there of him, how many sisters are there of him, ये है देयर के साथ और ये है आपका डू डज के साथ। किसकी दो बहनें हैं, कौन है जिसकी दो बहनें हैं, who has two sisters, whose are there two sisters, whose किसकी, आर देयर हैं, टू सिस्टर्स दो बहनें। उम्मीद है कि ये वर्ड बाय वर्ड जो आपको ट्रांसलेशन का मेथड बताया है, आपको सेंटेंस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग इंग्लिश ट्रांसलेशन का मेथड बताया है, वो आपको ट्रांसलेशन सेंटेंस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग करने में आसानी मुहैया करेगा। अपनी इस जो इंग्लिश ट्रांसलेशन वाली एक्सरसाइज है इसको आप प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिस करें और प्रैक्टिस करें, क्योंकि एक बहुत ही मशहूर मुहावरा है, practice makes a man perfect. अगर आप परफेक्शन चाहते हैं तो इन इंग्लिश सेंटेंसेस को बार-बार प्रैक्टिस करें और प्रैक्टिस से ही एक परफेक्ट आदमी बन सकता है।